अजीस तल्बाव तालिबात डाइरेक्टोरेट अफ डिस्टेंस एडुकेशन मौलाना आजात नेशनल उर्दु उनिवरस्टी के इस तालिमी प्रोग्राम में आपका इस्तिक्वाल करता हूँ आज का टापिक है तारीख नवीसी की एहमियत इस टापिक को समझाने के लिए हमारे बीच एक अजीस चक्सियत मौजूद है डाक्टर इक्राम उल्हक साहब जो शोयबे तारीख मौलाना आजात नेशनल उर्दु उनिवरस्टी से तालूख रखते हैं हम दिल की गहराईयों से इस तालिमी प्रोग्राम में इस्तिक्वाल करते हैं इस टॉपिक जो इतना अहम है तारीख नवीसी का क्या आप हमारे बच्चों को ये समझाते हैं कि तारीख और तारीख नवीसी के बीच में क्या रिस्ता होता है बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर महबूब बाशा साहब आपने जो ये सवाल पूछा है इसमें दो चीजे बहुत अहम पूछी हैं आपने पहला तारीख और दूसरा तारीख नवीसी और उसी में एक और सवाल आपने जोड़ा है तारीख और तारीख नवीसी के दर्मयान रिश्टा तारीख और तारीख नवीसी के दर्मयान रिश्टे को समझने से पहले हमें तारीख और तारीख नवीसी को समझना ज़रूरी तारीख तो माजी के हालात, वाकियात और बदलाओ की एक दास्तान है और बहुत दिल्चस्प दास्तान है तारीख नवेसी इस कहानी और दास्तान को लिखने का तर्ज है यानि तारीख नवेसी में कोशिश ये होती है और एक मौरिख का काम ये होता है कि माजी के हालात के मुतालग जो चीजें लिखी गई हैं उनका मुताला करें और इस तारीख नवेसी की अब्तिदा और आगाज बहुत पहले से है युनानी तहजीब में हेरेडॉटस को तारीख और तारीख नवेसी का बानी कहा जाता है और उसके बाद दुनिया की मुक्तलिफ तहजीबों में चाइनीज, हिंदोस्तानी, अरब, इरानी, लातीरी अमेरिका इन तमाम मुलकों में लोगों ने माजी को समझने और पढ़ने और लिखने की एक रिवायत जिन्दा रखी जब मुर्ख इस तारीखी रिवायत को, इस तारीख लिखने के अंदास को जब पढ़ता है और उसको समझने की कोशिश करता है तो इस फन को, इस इल्म को तारीख नवेसी कहते है तारीख और तारीख नवेसी में बहुत गहरा रिश्टा है क्योंकि माजी जो गुजर गया, उसके बारे में हमें कोई इल्म नहीं है और उस तक पहुँचने का जो वाहिद जरिया है, वो मुख्तलिफ किसम के माखिज है और वो तमाम किताबें और सरमाया है, जो किसी भी मुल्क, कौम और किसी भी इलाके के लोगों ने अपने माजी को समझने के लिए हम तक छोड़ा है तलब यह है कि बिना तारीख नवी सी को समझे, तारीख को पढ़ा नहीं जा सकता है बिल्कुल सही तो यह बताईए कि प्रफेसर रोबिला थापर ने एक किताब लिखी है दि पास्ट एज प्रेजिन्ट तो क्या माजी, हाल और मुस्तक्बिल में कुछ रिष्टा है? बहुत गहरा कैसे? और प्रफेसर रोबिला थापर जिनकी किताब का आपने जिक्र किया इस किताब में भी और इसके लावा कई दूसरी किताबों में भी उन्होंने कोशिश की है माजी को समझने की और समझाने की अगर मैं उन्ही की बात को जरा सा अपने स्टूडन्स को समझाने की कोशिश करूँ जब भी कोई मुर्रिख माजी को समझने की कोशिश करता है तो माजी उससे जरा सा दूर है और वो मुर्रिख कहीं और है और वो मुर्रिख जहां है वो उसके लिए हाल है प्रेजेंट है और जिसको वो पढ़ रहा है वो उसके लिए माजी है पास्ट है इन दोनों के दर्मियान गहरा रिश्टा इस तोर पर है कि वो मुर्रिख उस गुजरे हुए जमाने के वाकियात और बदलाओ को अपने वक्त में समझने की कोशिश करता है जी और ये देखने की कोशिश करता है कि उस हैद में उसका मीनिंग क्या है उसका मफहूम क्या है ये एक बात और दूसरे ये कि जब वो माजी की तरफ नजर उठाता है उसको समझने के लिए तो उसका हाल और उसका प्रेजन्ट उसके माजी की समझ को मतस्र करता है मिसाल के तोर पर अठारवी सदी में जो मुर्रखीन हिंदोस्तान में हुए और उन्होंने अकबर के दौर को या अशोक के दौर को या चंदरगुप्त मौरिया के दौर को समझने की कोशिश की उनकी व मुख्तलिफ होगा जो बीस्वी सदी में अकबर के दौर को या अशोक के दौर को या चंदरगुप्त मौरिया के दौर को समझने की कोशिश करेंगे वजह उसकी बिलकुल साफ है कि ये दोनों अलग अलग वक्तों के मौरिखीन एक ही एहद को एक ही माजी को अपने अपने एहद में समझने की कोशिश कर रहे हैं हिस्टरी को आप ऐसे ले सकते हैं कि हिस्टरी के बारे में कहा जाता है कि वो बैरो मीटर आप हुमन प्रोग्रेस है कि इनसान एक अहद से लेके दूसरे अहद तक कितना प्रोग्रेस किया उसको नापने का एक स्केल है तो अब इस तरह नापते नापते माजी से लेके हाल तक कितना बदलाव हुआ अच्छे के लिए हुआ बुरे के लिए हुआ तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मुस्तक्बिल में इंसानों की हालात क्या होगी तो गायर ये अप यूरप के इसमें हम नहीं जाएंगे तो करीबी अंडरस्टैंडिंग के लिए अगर हम हिंदोस्ता में आएंगे तो हिंदोस्तानियों पे अंग्रेजी नवाबातियाती ताकते एक इलजाम लगाया था कि हिंदोस्तानियों के पास तारीखी जहनियत नहीं थी किस वजह से किस सियासी जहनियत से उन्होंने हिंदोस्तानियों पे एक इलजाम लगाया कि हिंदुस्तानियों के पास तारीखी जहनियत नहीं थी क्या आप मानते हैं कि हिंदुस्तानियों के पास तारीखी जहनियत नहीं थी बिलकुल नहीं मैं मानता हूँ और मेरे जैसे कई सारे तारीख के तालबिल मानते हैं कि हिंदुस्तानीयों के पास भी एक तारिखी सर्माया और तारिखी जहनियत थी अंग्रेजों ने जो इस इल्जाम लगाया और इस ख्याल का इजहार किया आपने लफ सियासत जोड़ा है और उसमें सियासत शामिल थी लेकिन सियासत से अलग उनके दोर का अपना मिजाज भी शामिल था अगर आप देखें तो ये वो तमाम अंग्रेज मौरिखीन हैं जो यॉरप में अठारवी और उन्नीसमी सदी में जो तारीख के अंदर तरक्षी हुई है और तारीख एक साइंसी इल्म की हैसियस से अठारवी और उन्नीसमी सदी में काइम हो चुकी थी उन मेयारात के हिसाब से वो हिंदुस्तान के लोगों की तारीखी समझ को समझने की कोशिश कर रहे थे मैं मिसाल के ताव पर अगर एक दो चीजों का नाम लू उनके यहां क्रोनालजी तरती बहुत अहम है कि कौन सा वाकिया कब हुआ उसके बाद कब हुआ उनके यहां डेट बहुत अहम है उनके यहां अकल और अगलियत पसंदी की बनियात पर माजी को समझने का फलसफा जब वो हिंदोस्तान की तारीख नवेसी के अंदास को जब पढ़ने बैठे यह तमाम मेयाराथ यह पुरी सोच और पुरा जहन और उनकी पूरी ट्रेनिंग जो यूरप का तारीख नवेसी का अंदास था उनके जहनों के उपर चाया हुआ था और जब उन्होंने ऐसी कोई चीज नहीं पाई तो उन्होंने कहा कि हिंदोस्तान में तारीख नवेसी की कोई शकल मौजूद नहीं थी दिल्चस्प यह है कि वो ये बात अर्बी तारीख नवेसी के बारे में नहीं कह सकी इसलामी तहजीव को उन्होंने जान बूच के छोड़ा जी बिलकुल सही आपने कहा और उन्होंने ये दिखाया कि इसलामी तहजीव में एक बहुत लंबी रिवायत मौजूद है तारीखन्वेसी के अस अंधाज की जो यूरप के लोग फॉल्व करते हैं तो इसमें उनकी बहुत जबरदस स्यासत शामिल थी और इस स्यासत का इक अच्छी कहाई ये है कि जब वो हंदोस्तान के बारे में लिख रहे हैं और हिंदोस्तान के लोगों के बारे में लिख रहे हैं तो वो हिंदोस्तान के लोगों को और हिंदोस्तान के लोगों के बाहर के लोगों को बताना चाहते हैं कुछ हिंदोस्तान के बारे जिसे बहुत सारे मौरिखी इन आम तोर पर knowledge production कहते हैं यानि जब हम किसी तहजीब के बारे में लिखते हैं तो उस तहजीब के मतालिक एक तारीखी सरमाया लोगों तक पहुचाते हैं और लोगों को उस अंदाज से उस तारीख और तहजीब को देखने के लिए मजबूर करते हैं लोगों के लिए वो एक घिजा होती है एक खुराक होती है और ये उन्होंने बड़ी खुबसूरती से किया लेकिन हाल ही में आपने नाम लिया प्रोफेसर रॉमिला थापर का और इनके लावा भी कई सारे मौरिखीन ने इस बात की तनकीद की और बताने की कोशिश की कि ऐसा नहीं है उसके लिए हमें दूसरे पैमानों की और दूसरे मैयराद की जरूरत पड़ सकती मुझे ये बताईए कि जेम्स मिल ने हिस्ट्री आफ ब्रिटीश इंडिया लिखा और इसी तरह बहुत सारे अंग्रेजी नवाबातियती फिकर रखने वाले मौरिखें जो तारीख लिखे हैं क्या तारीख किसी भी समाज की या किसी भी कम्यूनिटी की उनको देखे भी ना लिखे जा सकती हैं और अंग्रेज मौरिखिन जो तारीख लिखे हैं जेम्स मिल की ब्रिटिश है अगर मिसाल के तवर पर हमने तो उन्होंने हिंदोस्तान की तारीख को इसी अंदाज में क्यों लिखा जिस अंदाज में उन्होंने लिखा है इसके पीछे क्या वजुभात थे आपने खुलकर नहीं बताया, मैं खुलकर बताता हूँ जेम्स मिल ने जब हिस्ट्री ऑफ बिटिश इंडिया लिखी जेम्स मिल कभी भी हिंदोस्तान आये नहीं और उनके पास हिंदोस्तान के मतालिक जो चीजें थी वो जो बरतानवी अफसर थे उन लोगों ने जो तहरीरे लिखी थी, जो बाते लिखी थी वो जेम्स मिल के सामने मौजूद थी और ये एक बहुत मुश्किल काम है अगर आप इमानदारी के साथ भी किसी समाच की तारीख लिखना चाहें और आप उस समाच की जुबान को उस समाच को न जानते हो तो बहुत मुश्किल होती है जेम्स मिल के के से में तो ये मुश्किल और इसलिए बढ़ गई क्योंकि उनका एक एजंडा था और वो एजंडा ये था कि अगर आप उनकी किताब देखें तो जेम्स मिल ने पहली बार तारीख नवेसी में एक नई शुरुआत की और उन्होंने हिंदोस्तान की पूरी तारीख को तीन हिस्सों में बाटा तो क्या मैं उसको एक लफ़ जोड सकता हूँ जहरीली शुरुआत बिलकुल सही और उन्होंने कहा कि एक कदीम हिंदोस्तान है जिसको उन्होंने एंशिंट इंडिया कहा और एक मीडीवल इंडिया है एधे उस्ता का हिंदोस्तान एक मौडन इंडिया लेकिन जेम्स मिल यहां नहीं रुके उन्होंने एंशिंट को हिंदू के बराबर कर दिया उन्होंने मीडीवल को मुस्लिम एहद कह दिया और जो तारीख का वो बीज वही बो दिया जो आगे चलकर के बहुत फला पूला और जेम्स मिल्क को मैं मुबारक बात देना चाहूंगा वो इसमें बहुत काम्याब हुए कि हिंदोस्तान की वो तमाम तारीख जो मुसल्मानों के आने से पहले की है वो हिंदू बन गई मुसल्मानों के आने के बाद और अंग्रेजों के आने तक उनके काबिज होने तक की जो तारीख है वो मुसल्म बन गई और इस तरीके से जेमस मिल ने ने सिर्फ ये की लोगों को बलकि हुकूमत को उनके इंतिजाम को उनके पॉलिसीज को उनकी जहनियत को और हिंदुस्तानी तहजीब और सिकाफत को हिंदू और मुसल्मान में पाड़ दे इसके क्या क्या नतीजे निकले इसके नताइज बड़े खतरनाक साबित हुए और हिंदुस्तानी तारीख नवेसी और मौर्रिखी आज तक उसे जूज रहे है उसका सबसे खतरनाक पहलू तो ये था कि जेमस मिल के बाद जेमस मिल की अगर आप बात करें जेमस मिल की किताब उन तमाम अंग्रेजी अफसरान को पढ़ाई जाती थी जो हिंदुस्तान में अफसर बनकर आने के लिए इंगलंड में ट्रेनिंग लेते थे तो जो हिंदुस्तान में बिटिश अफसरान आ रहे हैं उनका तकरण होकर वो पहले से हिंदुस्तान को एक खास तरीके से समझ रहे हैं अच्छा हेली बरी में ये किताब टेक्स्ट बुक थी जी हाँ बहुत मशूर टेक्स्ट बुक जिसके तकरीबन चार पांच एडिशन बहुत जल्दी जल्दी आए वो सारे ये किताब टेक्स्ट बुक थी इसको पढ़के आल्रेडी इसी जहनियत को रखके हिंदुस्तान आते थे हिंदुस्त उस हिंदू दोर को मुसल्मानों ने खतम किया अपना मुसलिम दोर लेकर के आए मुसलिम जहनियत लेकर के आए मुसलिम एड्मिनिस्ट्रेशन लेकर के आए और उसके बाद मुसल्मानों और हिंदू के बीश में नफरत और लडाई मजभब को लेकर के शुरू हो गई और मिल मतलब तारीक इतनी तेज तलवार है आईसी ताकत है अगर तोड मरोड के अगर पेश करेंगे तो क्या हो सकता है एक बार 1947 में हमने देखा और आज भी देख रहे हैं तो एकराम साब हमें यह बताईए आपने इन दो सारे चीज़ हमें बताया है इससे हमें लग रहा है तारीकी हकाइक मौरिक और उनकी जहनियत के बीच में गहरा रिस्ता हमें नजर आ रहा है क्या इस पर आप रोशनी डाल सकते हैं मौरिक जब तारीख लिखने के लिए बैठता है तो उसे सबसे पहले इन्फरमेशन और मालूमात की जरूरत पर दी और मालूमात माखिस में है तारीखी हकाइक को एक बहुत ही एहम तारीख नवेसी का उसूल और सुतून की हैसित से इसकी शुरुआत भी यॉरप में और यॉरप के एक बहुत मश्यूर मौरिख जर्मन मौरिख थे जिनका नाम रांके था उन्होंने कहा कि अगर किसी भी मौरिख को किसी भी एहद की तारीख लिखनी है तो उसका पहला काम ये है कि आर्काइव में जाकर के हकाइक तलاش करें और हकाइक को तलاش करने के बाद अ नाइलानात को अपनी खाहिश को पसंद को नापसंद को एक तरफ रख दे और हकाइक को अपनी बात बोलने दे रांके कह रहे थे कि इस तरीके से मौरिख माजी के उस सच तक पहुँच जाएगा जिस सच की उसको तलाश है और ये एक बहुत ही मस्तहकम असूल तारीख नवी होते हैं क्या हकाइक के अंदर किसी तरह की मिलावट नहीं होती ये सवाल पूछा एक और बहुत मशहूर अंग्रेज मौरिख एचकार में और उन्हों ने कहा कि हकायक आजाद नहीं होते बलकि हकायक को बिलवाना पड़ता है और उन्होंने बहुत सारी मिसालें दी उसमें नदी पार की तो वे एक तारीखी सच बन गया एच कार जो बात कहना चाह रहे थे वो ये कि हकाइक के अंदर छुपा हुआ मफ़ूम और मतलब का तालुक मौरिख और उसकी जहनिय से होता है एक मौरिख हकाइक को जिस तरह चाहता है इस्तेमाल करता है और उनके उपर जो परदा चाहना चाहता है वो परदा चढ़ाता है और ये वो मौरिख इसलिए कर पाता है क्योंकि उस मौरिख की पहले से ही एक जहन बना हुआ अगर मैं मिसाल के तोर पर बात करूँ तो अबुल फजल ने अकबर नामा लिखी और अकबर नामा के अंदर अबुल फजल ने अकबर की खुब तारीफ की और उनके तमाम एहकाम और इंतिजाम और सियासत के बारे में लिखा अब आज जब हम अबुल फजल की अकबर नामा पढ़ने बैखते हैं और उसकी बुनियात पर अकबर का दौर समझने की कोशिश करते हैं तो क्या हम अबुल फजल की तमाम बातों को सचमान ले क्योंकि वो अकबर के दर्बार में लिखी गई है या हम पहले ये देखें कि अबुल फजल भी तो गलत बोल सकता है अबुल फजल भी तो उसकी तारीफ में कसीदे कह सकता है बहुत मुम्किन है कि जो हुआ वो न लिखकर कि अबुल फजल ने वो लिखा जो बातशाह को अच्छा लगता था अकाय के उपर पहला कलर वही आ गया अब आज जब जदीद दोर में जब हम दोबारा से जब उनको पढ़ते हैं तो हमारे अपनी कुछ पहले से कलर चड़े हुए हमारे हुआ हम मुसल्मान है हम नौर्थ इंडिया के है हम तीस साल के जुम्रे में आते हैं हम अर्दू में पढ़ते और पढ़ाते हैं ये तमाम चीजें हमारा जहन, हमारा मिजाज, हमारा तारीख को और हकाय को देखने का अंदाज बदल देता है इतना सारा होने के बावजूद भी थो थोड़ा अबजेक्टिव हिस्टोरियन का एक जिम्मेदारी बनती है जितना हद तक हो सके उस हद तक अबजेक्टिव होना पड़ता है हिस्टोरियन को कि मनमानी ढंग से तारीकी हकायक को तोड मरोड के पेश नहीं करना चाहिए जैसे आपने कहा कि जेम्स मिल ने कदीम हिंदुस्तान को हिंदु पीरियड कहा जबकि अश्रोक मौर्य हिंदु नहीं थे बौध थे उनके दादा मोहतरम जेन थे हर्षिवरधन बौध थे तो उसको हिंदु पीरियड आप नहीं कह सकते उसी तरह उध्यवस्ता में अगर आपाएंगे बहुत सारे हिंदू राजा थे तो उनके फैक्स के उनके स्टेटमेंट के खिलाफ फैक्स ज्या रहे हैं तो कुछ ना कुछ आपजेक्टिव हमें यहां होना चाहिए अजीज तलवाओ तालिबात आज के इस गुप्तकू के जरिये आपने समझा है के तारीख में तारीख नवीसी ऐसा अहम सब्जेक्ट है जिसको जाने बिना तारीख को हम नहीं समझ सकते तारीख नवीसी ओ चीज है जिसको अगर हम मामूली तावर से कह सकते हैं तारीख की तारीख है जिसको हमारे अजीज साथी इक्रामुलहक सहब ने बहुत अच्छे अंदाज में पेश किया है हमने ये देखा है कि तारीख और तारीख नवीसी के बीच में गहरा रिस्ता है मुआरिक उनकी जहनियत और तारीखी हकायक के बीच में गहरा रिस्ता होता है और हमने ये भी देखा कि किस तरह अंग्रेजी नवाबादियाती ताकते अपने अपने पोलिटिकल अजेंडा से हिंदोस्तान की तारीख को लिखा है और माजी, हाल और मुस्तक्बिल के बीच में एक लगातार डायलाग होता रहता है इसके लिए उन्होंने प्रफिसर रोमिला थापर की किताब The Past Before Us, The Past As Present वगईरा चीज़ों को उन्होंने उलेख किया हुआ है इस टापिक पे ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पे दी जाने वाली इन किताबों का आप मुताला कर सकते हैं मजीद मालूमात के लिए आप इस पते पर राप्ता कर सकते हैं आएंदा क्लास में हम एक नए टापिक को ले के आपके सामने आएंगे तब तक खुदा हफीज अदाब किते हैं ले fix जगेप कर दो मुत dopoन हैं जा सकते हैं झाल, आप एंदाब तब प्रोध्स के सामने रापिक का या याल दो छcios के वप की सामने की मैं झाल, गफाने सामने이션 झाल झाल झाल